नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Sanjeet Singh Rihal visa hub immigration से, और आप देख रहे हैं ट्रैवल हब की सीरीज़। और दोस्तों आज नेक्स्ट एपिसोड है जिसमें मैं आपसे शेयर करूंगा कि how I got my Schengen visa. So दोस्तों, schengen visa लेना कोई बहुत डिफ़िकल्ट बात नहीं है। स्पेसिफिकली uh, मेरे पास ऑलरेडी यूएस वीज़ा था एंड कनाडा वीज़ा भी मुझे लग चुका था, और मैं यूएस 16 में और कनाडा 2017 में ट्रैवल करके आ चुका था, और उससे पहले मैं दुबई भी जा चुका था। सो, मेरे लिए schengen visa लेना कोई डिफ़िकल्टी इतनी नहीं थी। सो बट स्टिल मैंने प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन रेडी किए, जो अपने प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, प्लस अपनी आईटीआर, प्लस अपनी बैंक स्टेटमेंट, एवरीथिंग मैंने कंपाइल की और मैंने फ्रांस के लिए एप्लीकेशन लगाई थी और प्रॉपर आइटनरी बना के कि फर्स्ट डे मैं कहाँ जाऊँगा, सेकंड डे कहाँ जाऊँगा, एवरीथिंग प्रॉपरली जो उनकी रिक्वायरमेंट होती है, जो फ्रांस की चेकलिस्ट होती है, उसके अकॉर्डिंग मैंने पूरे डॉक्यूमेंट्स रेडी किए। सो, दोस्तों मैंने जो जितने भी डॉक्यूमेंटेशन थे उनका एप्लीकेशन फॉर्म एंड प्लस जो होटल की बुकिंग्स, फ्लाइट आइटनरी और जो day to day itinerary, travel insurance, professional documents सारे इकट्ठे करने के बाद मैंने फ्रांस की जो वीएफएस होती है वहाँ पे अपॉइंटमेंट लेने के बाद मैंने वहाँ पे जाके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनको प्रॉपरली दे दिए। एंड प्लस जो मेरे वीज़ाज लगे थे उनकी भी मैंने फ़ोटोकॉपीज़ करवा के उनको सबमिट करवा दी। मेरे फिंगरप्रिंट्स होंगे और I think hardly one week के अंदर अंदर ही मुझे रिजल्ट जो है वो मिल गया था। एंड जब मैंने पासपोर्ट ओपन किया, वीज़ा स्टैम्प हुआ पड़ा था। I was very much happy. And दोस्तों हमेशा कोशिश करो कि अगर आपको कोई वीज़ा ग्रांट हो जाता तो आप ट्रैवल ज़रूर करो। सो उस टाइम I was dicey कि जाऊँ कि ना जाऊँ, बट स्टिल मैं uh, निकल गया था घूमने के लिए। uh, फ्रांस में गया था ऑलमोस्ट जून uh, या जुलाई में, uh, जून और जुलाई में मैं जून में गया था, जुलाई में मैं वापस आ गया था। So it was really great trip. मैं फ्रांस गया, मैं फ्रांस से फिर वहाँ से बेल्जियम, बेल्जियम से मैं एम्स्टर्डम, वहाँ से मैं फिर वापस इंडिया आ गया था। So whenever you got the visa दोस्तों, don't miss the opportunity, ज़रूर जाइए। अगर आपको schengen tourist visa के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है, आप कुछ डिस्कस करना चाहते हैं मेरे से, सो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों, आप ट्रैवल हब सीरीज़ को इतना प्यार दे रहे हो। Love you all.